mps infotecnics का शेयर लेके अगर आप ये सोच रहे हैं कि ये कंपनी आपको रिटर्न ला के दे देगी तो भैया नहीं होने वाला है। कोई भी कंपनी चलती है अपने मुनाफे के दम पे। कंपनी का जब मुनाफा ही नहीं हो रहा हो तो कंपनी कहाँ से सर्वाइव करेगी? आप इसकी वैल्यूएशन को देखिए, वैल्यूएशन भी खराब है। आप इसके रिटर्न ऑन इक्विटी देखिए, वो भी खराब है। रिटर्न ऑन कैपिटल देखिए, वो भी खराब है। जो पैसा कंपनी मार्केट में डाल रही है वो भी पैसा इसका शुद्ध से वापस नहीं लौट रहा है। उस कंपनी से आप ये उम्मीद लगा रहे हैं कि जो कंपनी नुकसान में आपका मुनाफा करा दे, पॉसिबल नहीं है। देखिए, मैं मीठी मीठी बातें बोल के आपके सोकॉल्ड इन्फ्लुएंसर की तरह कि इसकी सेल्स ग्रोथ रेट बहुत अच्छी है, प्रॉफिट ग्रोथ रेट बहुत अच्छी है, आप निवेश कर दीजिए, ये गलती मैं नहीं करूँगा। आप अगर पैसे लगा रहे हैं तो हर पैरामीटर को देखिए, सिर्फ एक दो को देख के पैसे लगाने की ज़रूरत नहीं है। आप इसके ऊपर देखेंगे कर्ज, तो कंपनी के ऊपर कर्ज लगभग तेईस करोड़ के करीब में है और कंपनी का शुद्ध लाभ की अगर बात कर लें वित्तीय वर्ष 2023 में, तो कंपनी के पास कुछ इनकम नहीं आया है। आप यहाँ पे देखिए, नुकसान में कंपनी चल रही है साढ़े चार करोड़ के। कर्ज कहाँ से चुकाएगी? और कर्ज जो है ना कंपनी को दिवालिया तक घोषित करा देता है। उसके बाद सोचिए कि कंपनी के एसेट बिके तो जहाँ से तो कंपनी ने पैसे कर्ज लिए हैं वहाँ पे पैसे चले जाएंगे। आप जैसे रिटेल निवेशक जो कंपनी के शेयर को खरीद के बैठे हैं, कंपनी के इनडायरेक्टली मालिक बने हैं, उनको क्या मिलेगा? हर एक चीज़ों को समझने की कोशिश कीजिए। मैं आप लोगों का नुकसान हो ये कभी नहीं चाहूँगा। आप देखें तो कंपनी के एसेट्स मैनेजमेंट भी खराब हो रहा है धीरे धीरे। इसके अलावा कंपनी के कैश फ्लो चार्ट पे अगर आप आके देखेंगे, जहाँ कंपनी के पास नुकसान में देख रहे थे कि वित्तीय स्थिति में शुद्ध लाभ पहुँच रही है, वहाँ पे कंपनी के पास चौदह लाख के कैश रिजर्व है। वो कहाँ से आए हैं? वो एसेट्स को बेच के लाए गए हैं, जिनको आपको बैलेंस शीट में ये दिखाया गया होगा कि ये आया है अदर सोर्सेज ऑफ इनकम से। कंपनी को ओवरऑल चलना है अपने ऑपरेशनल इनकम के दम पे। सेलिंग क्वांटम काफ़ी ज़्यादा है, तो ये मत सोचिएगा कि इस कंपनी के शेयर के भीतर खरीदारी की वजह से शेयर में स्पाइक आ जाएगा, नहीं आने वाला है। दोनों तरफ से गिरावट चल रही है। ये वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मेरा आप लोगों के साथ कोई लाभ और हानि का रिश्ता नहीं है, भाईचारे का रिश्ता है, जिसके नाते मैं आप लोगों के लिए ये सीरीज लेके आया हूँ, जहाँ पे हर बुरे शेयर के बारे में मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ कि थोड़े से सतर्क रहिए और एवरेजिंग करने की गलती मत कीजिए इन सब शेयरों को, क्योंकि ये सब शेयर आपके वेल्थ को नहीं बना सकते हैं। ये जो गिरावट चल रही है इसका फ़ायदा उठाइए और अच्छी वित्तीय स्थिति वाली कंपनी जो मार्केट में अपनी अच्छी पोजीशन को बना के रखी हुई है उस पर दाव लगाइए, ब्लू चिप कंपनियों पर लगाइए, वो बढ़िया रिटर्न आपको ला के देगी आने वाले टाइम में। ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब आप कर लीजिए। धन्यवाद।